दोस्तो आज की वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली हो तो आप से मेरा रिक्वेस्ट है कि आप प्लीज वीडियो को अंतक देखेगा ताकि आपको फूल नालेज मिल सके दोस्तो इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि सबसे सस्ता रिचार्ज कौन सा होता है एर टेल, बИ, बियसनल और जीओ का सबसे सस्ता रिचार्ज जो आपकी आउट गोइंग और इंकमिंग सेवाय को रख सके सबसे सस्ता सस्ता रिचार्ज मैं चारों कमपनी के बारे में बताऊंगा तो ध्यान से समझेगा आपके पास यदी सीम है तो आपके ये वीडियो जरूर लाबदायक होने वाली है चलिए मैं स्टार्ट करता हूँ अब आपको बिना टाइम गवाय मैं बताता हूँ यदि चैन ससता रिचार्ज कौन सा करा सकते हैं जिसमें आपकी ऐंट गोई इंकमिंग सेवाये चालू रहे तो सबसे सस्ता रिचार्ज 49. pega बंद हो चुका है आपको पता है तो अब आपको सीम कार्ड है और बेसनल का incoming outgoing सेवाई चालू रखना चाते हैं सबसे सस्ता recharge 75 का आता है 75 का जिसमें आपको दो महीने के लिए आपकी बैदता जो है स्टार्ट रहती है 75 रुपे में और सबसे सस्ता recharge बेसनल में 49 का आता है जिसमें आपको 100 मिनट दिया जाता है और 28 दिन के वेल्टीडी दिया जाता है अब तीसरी प्लान के बात करते हैं तो तीसरा आपका प्लान आता है भी आई का आपको पता है आईडिया वोडाफोन भी आई तीनो एक ही कमपनी है तो यदि आप उसका सबसे सस्ता तो दोस्तों भी आई का सबसे सस्ता रिचार्ज यानि वोडाफोन आई डिया भी आई का सबसे सस्ता रिचार्ज कराना चाते हैं अपना जो है आउट गोइंग इंकमिंग सेवाए चालू रखने के लिए तो आप 49 का रिचार्ज करा सकते हैं जिसमें आपको 38 उर्पे बैल करने के लिए 139 रुपे खर्च करना पड़ेगा 139 रुपे में आपको एक महीने के लिए अलिमिटेट कॉल दिया जाएगा और आपकी वैधता भी एक महीने रहेगी यानि सबसे सस्ता रिचार्ज 139 का आता है जियो के लिए Android फोन के लिए यदि आपके पास कीपैड मोबाइ लिए तो आप आसानी से 75 रुपे करा सकते हैं जिसमें आपकी एक महीने की वैधता हो जाती है दोस्तों मैं आसा करता हूँ कि आपको सारे जो है जितने भी टेलिकाम कंपनिया सबके बारे में सस्ता रिचार्ज मैंने बता दिया जो आपको यह पता लग गया इस वीडियो क के मादेम से तो चैनल को आप वीडियो देखते हैं लेकिन सस्क्राइब नहीं करते हैं तो चैनल को सस्क्राइब कर दीचे यदि किये तो आपका धन्यवाद और लाइक करिएगा हो सकते दोस्तों को सेर करिएगा मिलते अगले वीडियो के साथ तब तक की लिए जैहिन कि अखरेध्म करूम को